देशबर के IIT में हो रहे छात्रों की आत्महत्या पर रोक्थाम को लेकर दायर जनिति याचिका को सुप्रिम कोट में यह कहते हुए खारिज कर दिया है कि इस याचिका में जो मांग उठाई गई है उसको लेकर पहले से ही कमिटी बनाई जा चुकी है ऐसे में याचिका करता की ओर से जो याचिका दायर की गई है सुप्रिम कोट में वह व्यर्थ है ऐसे में सुप्रिम कोट के जस्टिस फालियस नरीमन ने याचिका करता और पेशे से वकील गौरब कुमार बंसल पर 10,000 रोपे का जुर्माना भी लगाया है कहना पिसर बंटी के साथ सुमित कुमार जी मीडिया दिल्ली का पंच सबसे नया सबसे अनुठा न्यूज एप बस एक क्लिक दूर जी हिंदुस्तान डाउनलोड करें और बाखबर रहें सफर में हूं या घर पर अब होगी हर खबर आपकी हथेली पर एप स्टोर पर जाएं और डाउनलोड करें जी हिंदुस्तान एप सफर में हूं या घर पर अब होगी हर खबर आपकी हथेली पर एप स्टोर पर जाएं और डाउनलोड करें जी हिंदुस्तान एप पांच भाशाओं में चुनें अपनी पसंद की भाशा जी हिंदुस्तान के लाइब टीवी पर कीजिए क्लिक और देश दुनिया की हर खबर पर रखिए 24 घंटे अपनी नसर सफर में हो या घर पर अब होगी हर खबर आपकी हथेली पर आप स्टोर पर जाएं और डाउनलोड करें जी हिंदुस्तान आप पाँच भाशाओं में चुने अपनी पसंद की भाशा जी हिंदुस्तान के लाइब टीवी पर कीजिए क्लिक और देश दुनिया की हर खबर पर रखिए 24 घंटे अपनी नसर सफर पर हैं और ढूंड रहे हैं खबर खबरों में ढूंड रहे हैं अपना शहर टॉप न्यूज ब्रेकिंग और हर अपडेट तमिल, मल्यालम, टिल्गू और कन्नर्ड हिंदी के साथ पाँच भाशाओं का पंच सबसे नया सबसे अनुठा न्यूज अब सफर में हूं या घर पर अब होगी हर खबर आपकी हथेली पर अप स्टोर पर जाएं और डाउनलोड करें जी हिंदुस्तान एप पाँच भाशाओं में चुनें अपनी पसंद की भाशा जी हिंदुस्तान के लाइब टीवी पर कीजिए क्लिक और देश दुनिया की हर खबर पर रखिये 24 घंटे अपनी नसर सफर में हूं या घर पर अब होगी हर खबर आपकी हथेली पर अप स्टोर पर जाएं और डाउनलोड करें जी हिंदुस्तान एप पाँच भाशाओं में चुनें अपनी पसंद की भाशा जी हिंदुस्तान के लाइव टीवी पर कीजिये क्लिक और देश दुनिया की हर खबर पर रखिये 24 घंटे अपनी नसर